Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो ये है भ्रष्टाचार, करप्शन के बारे में ये वीडियो। भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है भ्रष्ट अथवा बिगड़ा हुआ आचरण। लोक प्रशासन में इसका प्राय ऐसे आचरण से है जिसकी आशा लोक सेवकों से नहीं की जाती है। यदि लोक प्रशासन अपनी शक्ति, सत्ता एवं स्थिति का प्रयोग जनसामान्य के लोगों की अपेक्षा अपने व्यक्तिगत लाभों के लिए करने लगे तो ये भ्रष्ट आचरण, करप्ट एक्टिविटीज माना जाएगा। तो भ्रष्टाचार का अर्थ हो गया भ्रष्ट या बिगड़ा हुआ आचरण। लोक प्रशासन में इसका अर्थ होता है ऐसा आचरण से है जिसकी आशा किसके लोक सेवक पब्लिक सर्वेंट से नहीं की जाती है। यदि लोक प्रशासन अपनी शक्ति, सत्ता एवं स्थिति का प्रयोग जनसामान्य के लाभों की अपेक्षा अपने व्यक्तिगत लाभों के लिए करने लगे तो ये क्या हो गया, भ्रष्ट आचरण, करप्ट एक्टिविटीज माना जाएगा। भ्रष्टाचार की परिभाषा भारतीय दंड संहिता संहिता की धारा एक सौ इकसठ में इस प्रकार की गई है। जो व्यक्ति शासकीय कर्मचारी होते हुए या होने की आशा में अपने या अन्य किसी व्यक्ति के लिए विधिक पारिश्रमिक से अधिक कोई घूस लेता है या स्वीकार करता है अथवा लेने के लिए तैयार हो जाता है या लेने का प्रयत्न करता है या किसी कार्य को करने के लिए उपहार स्वरूप या अपने शासकीय कार्य को करने में किसी व्यक्ति के प्रति पक्षपात या उपेक्षा या किसी व्यक्ति की सेवा या कुसेवा का प्रयास केंद्रीय या अन्य राज्य सरकार या संसद या विधानमंडल या किसी लोक सेवक के संदर्भ में करता है तो उसे तीन वर्ष के कारावास का दंड या अर्थदंड दोनों दिए जा सकेंगे। तो भारतीय दंड संहिता एक सौ इकसठ की धारा में ये कहता है, कहा, कहा गया है कि जो व्यक्ति क्या कर, करता है कि शासकीय मतलब सरकार में रह, कर्मचारी रहते हुए क्या करता है कि आ, या होने की आशा में अपने या अन्य व्यक्ति के लिए क्या विधिक पारिश्रमिक से अधिक कोई घूस लेता है तो उसे क्या या स्वीकार करता है या लेने के लिए तैयार हो जाता है या लेने का प्रयत्न करता है या किसी कार्य को करने के लिए कोई उपहार लेता है, वो भी करप्शन में आ, करप्ट करप्शन में आ जाता है। या तो घूस लेता है या तो स्वीकार करता है या तो लेने को तैयार हो जाता है, वो भी करप्शन में आएगा, या तो लेने का प्रयत्न करता है तो वो भी करप्शन करप्शन में आ जाता है, या किसी कार्य के लिए उपहार भी लेना भी क्या हो गया, करप्ट हो गया। उपहार स्वरूप या शासकीय करने कार्य करने के लिए किसी व्यक्ति के प्रति क्या करता है, प्रति पक्षपात करता है या उपेक्षा करता है या किसी व्यक्ति की सेवा या कुछ सेवा का प्रयास या करता है, केंद्र अथवा राज्य सरकार, संसद या विधानमंडल किसी लोक सेवा के संदर्भ में करता है तो उसे तीन वर्ष के कारावास और दंड या अर्थदंड दोनों का दोनों दिए जा सकेंगे। भ्रष्टाचार से तात्पर्य किसी सरकारी कर्मचारी द्वारा अपने सार्वजनिक पद अथवा शक्ति का दुरुपयोग करते हुए किसी प्रकार का आर्थिक या अन्य प्रकार का लाभ उठाना। यह ऐसा व्यवहार है जिसमें सरकारी कर्मचारी व्यक्तिगत आर्थिक लाभ उठाने के लिए सार्वजनिक कर्तव्यों में कर्तव्यों से विलक्षित होता है अथवा नियमों का ऐसा उल्लंघन करता है जिससे कुछ इस विशेष प्रकार के निजी लाभ हो सके।
तो उसके बाद हो गया भारत में भ्रष्टाचार की व्यापकता। किसी न किसी रूप में भ्रष्टाचार मानव में सदैव कायम रहा है। कौटिल्य ने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में भ्रष्टाचार के चालीस प्रकारों का उल्लेख किया है। प्राचीन एवं जो मध्यकाल था, उस समय लोक प्रशासन का क्षेत्र क्या था, अत्यंत सीमित था। फलस्वरूप क्या था, भ्रष्टाचार की कम गुंजाइश थी। वर्तमान में लोक प्रशासन के क्षेत्र में विलक्षण विकास होने के कारण भ्रष्टाचार में भी क्या हुई है, असाधारण वृद्धि हुई है। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल से ही भ्रष्टाचार देश में सर्वत्र फैल गया। ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारी जो उस समय भी प्रशासक भी थे, संपत्ति जोड़ने पर उतारू थे। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का तंत्र क्या था, भ्रष्ट एवं पतित हो गया। फलस्वरूप क्या हो गया, ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, भारत का प्रशासन अपने हाथों में ले लिया। लगभग डेढ़ सौ वर्षों के शासन में अंग्रेजों ने भारत में क्या श्रेष्ठ प्रशासनिक तंत्र की स्थापना की, लेकिन ब्रिटिश भारतीय प्रशासन में राजस्व जो पुलिस थी और आबकारी विभागों को वो व्यापक स्वविवेकी शक्तियाँ प्राप्त थी। फलस्वरूप उनके भ्रष्ट होने की पर्याप्त गुंजाइश थी। न्यायपालिका की छोटी अदालतों का भी ये हाल था ब्रिटिश टाइम पे। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या हो गया, प्रारंभ होने तक भ्रष्टाचार अधिकांशतः प्रशासन के निम्न स्तर तक ही सीमित था। द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध जनित परिस्थितियों ने भ्रष्टाचार के लिए अधिक अवसर उत्पन्न कर दिए। नियम तथा कानूनों की अवहेलना की गई तथा प्रत्येक चीज को क्या किया गया, युद्ध के कार्यों को गौण माना गया। प्रत्येक चीज से युद्ध के कार्यों को गौण माना गया। इसने अफसरों को अपनी सत्ता स्वार्थ पूर्ति में प्रयोग करने का अवसर दिया। वस्तुओं का इतना अभाव हो गया कि सरकार ने बाह्य होकर व्यापार सॉरी सरकार ने बाध्य होकर व्यापार करने हेतु लाइसेंस देना प्रारंभ कर दिया। लाइसेंस आवश्यक थे, अतः बेईमानी एवं चालक चालाक व्यक्तियों ने बिना हिचकिचाहट के अभावग्रस्त वस्तु में व्यापार करने के लाइसेंस प्राप्त करने के लिए अधिकारियों को रिश्वत देना प्रारंभ कर दिया। तो भारत ने जो मध्यकाल और प्राचीन काल में क्या था कि भ्रष्टाचार उतना नहीं था। धीरे धीरे क्या हो गया, जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आए तो उसका भ्रष्ट तंत्र था। फलस्वरूप क्या किया कि जो ब्रिटिश सरकार थी उसने उस भारत के शासन को प्रशासन को अपने हाथों में ले लिया। तो डेढ़ सौ साल के शासन में प्रशासन तो ठीक था, मगर जो राजस्व पुलिस और पुलिस एवं आबकारी विभाग एवं जो नीचे का तंत्र था उस पर क्या था, भ्रष्टाचार था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ कि परिस्थितियों द्वितीय विश्व युद्ध के टाइम पर भ्रष्टाचार और अधिक फैल गया। विश्व युद्ध सॉरी ब्रिटिश युग में प्रायः कहा जाता था कि भ्रष्टाचार चपरासियों तथा राजस्व विभाग के लघु कर्मचारियों तक सीमित था, किंतु स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश की विकास योजनाओं के साथ साथ भ्रष्टाचार का भी बड़ी तेजी से विकास हुआ। यह उच्चतम लोक सेवकों, मंत्री और मुख्यमंत्रियों के स्तर तक पहुँच गया।
प्रशासन में भ्रष्टाचार के कारण फर्स्ट फर्स्ट हो गया, क्यों भ्रष्टाचार बढ़ा प्रशासन में या उसके कारण ब्रिटिश विरासत। ब्रिटिश कालीन भारत में उच्चतम सरकारी कर्मचारियों में भ्रष्टाचार कितने व्यापक रूप में प्रचलित था, यह इस बात से स्पष्ट है कि उस समय वायसराय या गवर्नर अपने पद से अवकाश ग्रहण करने से पहले देशी रियासतों का दौरा और राजाओं से विदाई लेने के नाम पर नाम पर किया करते थे। यद्यपि इनका वास्तविक प्रयोजन उनसे भेंट और उपहार प्राप्त करना होता था। दूसरा कारण हो गया प्रशासन का विस्तार। स्वतंत्रता के पश्चात क्या हो गया, अकस्मात ब्रिटिश एवं मुस्लिम अधिकारियों का की एक बड़ी संख्या में कमी हो गई, जिससे फलस्वरूप एक बड़ी संख्या में विभिन्न श्रेणियों में अनुभव एवं योग्यता को ध्यान में रखते हुए रखे बिना भर्ती की गई। सेवाओं की सु स्थापित परंपराओं में इन कर्मचारियों की कोई आस्था नहीं थी। उसके बाद हो गया नैतिक मूल्यों का ह्रास। विकसित जनसमाज में शहरीकरण एवं औद्योगिकरण पर नियंत्रण सॉरी निरंतर निरंतर बल दिया गया, जिससे सामाजिक एवं व्यक्तिगत मूल्यों का भौतिक मूल्यों के आगे ह्रास हो गया। भौतिक आवश्यकताएँ बढ़ती गई जाती हैं और जो वस्तुएँ पूर्ण विलास की वस्तुएँ मानी जाती हैं वे अब जीवन आवश्यकता बन जाती हैं। इनकी प्राप्ति के लिए धन की आवश्यकता है अथवा अनैतिक उपायों का सहारा लिया जाता है। पहले अनैतिक कार्य करने के लिए व्यक्ति झिझकता झिझकता है, परंतु आज क्या हो गया, अनैतिक उपायों के से लाभ अर्जित करने में उसे प्रसन्नता होती है। उसके बाद हो गया उसके हो गया वेतनों में विषमता। भारत में कर्मचारियों के वेतनों में काफ़ी अंतर है। उस वेतनों के फलस्वरूप उच्च अधिकारी आरामदेह जीवन व्यतीत करते हैं। प्रत्येक अधीनस्थ अपने वरिष्ठ कर्मचारी का अनुसरण करना चाहता है। यदि भी उसके वेतन उसका वेतन कम होता है वे, वे तो वह अनुचित साधनों से आमदनी करता है। वेतनों की विषमता वेतनों में विषमता का व्यापक अनैतिक एवं विनाशकारी प्रभाव होता है। अन्य कारण हो गया लाल फीताशाही भी भ्रष्टाचार के कारण है। भारत में सरकारी दफ्तरों में काम करने की प्रक्रिया बड़ी जटिल तथा विलंबकारी होती है। इनमें इतने अधिक नियमों उपनियमों का जाल फैला हुआ होता है कि कोई भी कार्य शीघ्रता से नहीं हो सकता है। लाल फीते से बंधी फाइलों को एक अफसर एक ही एक एक अफसर की एक एक की मेज से दूसरे की मेज तक पहुँचने में बड़ा समय लगता है। एक जगह से दूसरे जगह समय लगने में बड़ा समय लगता है क्योंकि बहुत सारे नियम और उपनियम हैं। यह स्थिति रिश्वत और घूस के लिए आधार तैयार करती है। लोग अपना कार्य जल्दी कराने के लिए सरकारी कर्मचारियों को विभिन्न प्रकार के रिश्वत देने में कोई संकोच नहीं करते हैं। औद्योगिक एवं व्यापारिक वर्ग भ्रष्ट करने की योग्यता एवं इच्छा आज के औद्योगिक एवं व्यापारिक वर्ग में पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। सटोरियों नए पैसे वाले तस्करी का धंधा करने वाले के लिए भ्रष्टाचार विभिन्न तरीकों से धन अर्जित करने का सबसे करने का सबसे अच्छा तरीका है, सबसे सरल तरीका है। दुर्बल नियंत्रण प्रणाली। भारत की नियंत्रण प्रणाली पूर्ण रूप से गैर जिम्मेदार, अकुशल और रुग्ण है। भारत की प्रशासनिक प्रशासन बिना कठोर नियंत्रण, निरीक्षण एवं चौकसी के चलते हैं। फलस्वरूप भ्रष्टाचार बेलगाम और अबाध रूप से चल रहा है। भ्रष्टाचार के प्रभाव। फर्स्ट हो गया राजनीतिक लागत। इससे राजनीतिक संस्थाओं के प्रति लोगों के विश्वास और राजनीतिक भागीदारी में कमी, चुनाव प्रक्रिया में विकृति, नागरिकों के लिए उपलब्ध राजनीतिक विकल्प सीमित हो जाते हैं तथा लोकतांत्रिक प्रणाली की वैधता को हानि होती है। फर्स्ट तो ये का नुकसान होता है भ्रष्टाचार का प्रभाव राजनीतिक लागत। उसके बाद हो गया आर्थिक लागत। भ्रष्टाचार रेंट सीकिंग गतिविधियों के पक्ष में संसाधनों के गलत आवंटन और सार्वजनिक लेन देन की लागत में वृद्धि करता है। साथ ही व्यापार साथ ही व्यापार पर एक अतिरिक्त कर के रूप में कार्य करता है। निवेश, जिसे निवेश तथा वास्तविक व्यापार प्रतिस्पर्धा में कमी लाकर अंततः आर्थिक दशा को कम करता है। सामाजिक लागत। भ्रष्टाचार मूल्य प्रणालियों को विकृत करता है और गलत तरीके से उन व्यवसायों को ऊँचा दर्जा देता है जिनके पास रेंट सीकिंग के अवसर हैं। इससे जनता का एक कमज़ोर नागरिक समाज से मोहभंग होता है। साथ ही बेमानी बेईमान राजनेता क्या करते हैं, राजनीतिक नेता इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। तो ये हो गया सामाजिक लागत। अब हो गया पर्यावरणीय लागत। पर्यावरणीय रूप से विनाशकारी परियोजनाओं के वित्त पोषण को प्राथमिकता दी जाती है क्योंकि वह सार्वजनिक धन की धन को निजी हित में उपयोग करने का आसान तरीका है। उसके बाद हो गया राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे। सुरक्षा एजेंसियों के भीतर भ्रष्टाचार राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा बन जाता है, जिसमें क्या हो गया, धन शोधन, अयोग्य व्यक्तियों की भर्ती, देश में हथियारों और आतंकवादी तत्वों की तस्करी को सुविधा प्रदान करना आदि शामिल हैं। भ्रष्टाचार अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी। भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी करीब तीन दशक पुराना है। इससे संशोधन के लिए 2003 में तेरह में संसद में पेश किया गया था, लेकिन सहमति न बन पाने पर इसे अस्थायी समिति व प्रवर समिति के पास भेज भेजा गया। साथ ही समीक्षा के लिए इस, इसे विधि आयोग के पास भेजा गया। समिति ने 2016 में अपनी रिपोर्ट सौंपी, जिसके बाद 2017 में इसे संसद में लाया गया। पारित होने के बाद इसे भ्रष्टाचार निरोधक संशोधन विधेयक 2018 कहा गया। संशोधित विधेयक में रिश्वत देने वाले को भी इसके दायरे में लाया गया। इसमें भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने और ईमानदारी कर्मचारियों को संरक्षण देने का प्रावधान है। लोक सेवकों पर भ्रष्टाचार का मामला चलाने से पहले केंद्र के मामले में लोकपाल और राज्यों के लोकपाल से अनुमति लेनी होगी।
रिश्वत देने वाले को अपना पक्ष रखने के लिए सात दिन का समय दिया जाएगा, जिसे बढ़ाकर पंद्रह दिन तक किया जा सकता है। जाँच के दौरान यह भी देखा जाएगा कि रिश्वत किन परिस्थितियों में दी गई है। धन शोधन निवारण अधिनियम prevention of money laundering act 2002 का उद्देश्य भारत में धन शोधन, मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों को रोकना और आपराधिक आय के उपयोग पर प्रतिबंध लगाना, लगाता है। इसमें धन शोधन के अपराध के लिए सख्त सजा का प्रावधान है, जिससे, जिसमें दस साल की कैद और आरोपी एवं व्यक्तियों की संपत्ति कुर्की, यहाँ तक कि जाँच के प्रारंभिक चरण में ही भी शामिल है। कंपनी अधिनियम अब हो गया कंपनीज एक्ट 2013 कॉरपोरेट क्षेत्र को स्वनियमन का अवसर देकर इस क्षेत्र में भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी की रोकथाम करता है। धोखाधड़ी शब्द एक व्यापक परिभाषा है। इसको कंपनी अधिनियम के अंतर्गत एक दंडनीय क्रिमिनल अपराध माना गया है। विशेष रूप से धोखाधड़ी के माम, जुड़े मामलों के लिए भारत सरकार ने कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय ministry of the corporate affairs के अंतर्गत गंभीर धोखाधड़ी जाँच जाँच कार्यालय serious fraud frauds investigation office office की स्थापना की गई, जिसे सफ़ेद पोस्ट व्हाइट कॉलर और कंपनियों के अपराधों से निपटने हेतु जिम्मेदार है। S F I O company अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत जाँच करता है। तो ये हो गया कंपनी एक्ट 2013। उसके बाद हो गया नियामक ढांचा, लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम, the Lokpal and Lokayukta Lokayukta act 2013 में केंद्र केंद्र और राज्य सरकारों के लिए एक लोकपाल की स्थापना का प्रावधान किया गया। इन निकायों को सरकार से स्वतंत्र रूप से कार्य करने की आवश्यकता है, जिसके लिए जिसके लिए इन से, लोक सेवकों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जाँच करने का अधिकार दिया गया। इसमें प्रधानमंत्री और अन्य मंत्री भी शामिल हैं। हालाँकि केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को सरकार ने फरवरी उन्नीस में स्थापित किया गया, जिसके बाद संसद द्वारा अधिनियमित केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 द्वारा संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया केंद्रीय सतर्कता आयोग को। यह योग भ्रष्टाचार या कार्यालय के यह भ्रष्टाचार या कार्यालय के दुरुपयोग से संबंधित शिकायत शिकायतें सुनता है और इस दिशा में उपयुक्त कार्रवाई की सिफारिश करता है। कुछ सुझाव हो गए, जैसे भ्रष्टाचार विरोधी एजेंसियों के कार्यों के मद्देनजर एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में दखल दखल की आशंका लगातार बनी रहती है। ऐसे में 2018 में एक संसदीय अधिनियम द्वारा सिफारिश दी गई सिफारिशों का महत्व बढ़ जाता है। इस समिति ने भ्रष्टाचार के मामलों से निपटने के लिए सीवीसी और सीबीआई की भ्रष्टाचार निरोधक शाखा का एकीकरण कर इसका नियंत्रण सीधे लोकपाल के तहत देने की सिफारिश की थी। समिति का विचार था कि सीवीसी और सीबीआई पूरी तरह से लोकपाल के साथ एकीकृत हो, भ्रष्टाचार निरोधी संस्था शीर्ष स्तर पर लोकपाल के साथ हो तथा सीवीसी और सीबीआई उनके आदेश और नियंत्रण में काम करे। इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा मौजूदा नियमों की समीक्षा करने की आवश्यकता है। डिजिटल निगरानी सॉफ्टवेयर के उपयोग के प्रावधानों में एकरूपता होनी चाहिए ताकि किसी लोक सेवक की संपत्ति और देनदारी में किसी तरह का किसी तरह की असमान और असाधारण बढ़ोतरी का पता पता लगाया जा सके। अब हो गया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक अंतर्राष्ट्रीय गैर संग, सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में बर्लिन जर्मनी में की गई। इसका प्राथमिक उद्देश्य नागरिक उपायों के माध्यम से वैश्विक भ्रष्टाचार का मुकाबला मुकाबला करना और भ्रष्टाचार के कारण उत्पन्न होने वाली आपराधिक गतिविधियों को रोकने हेतु कार्रवाई करना। इसके प्रशासकों प्रकाशनों में वैश्विक भ्रष्टाचार बैरोमीटर और भ्रष्टाचार बोध सूचकांक शामिल है।